नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू swingtrade. इस वीडियो में बात करेंगे pilani investment and industrial corporation limited company के बारे में। इस स्टॉक में अभी देखेंगे कि ये स्टॉक अगर किसी के पोर्टफोलियो में है तो उनको आगे के लिए क्या करके चलना चलना चाहिए। अगर कोई ये स्टॉक में अपना इन्वेस्टमेंट करने का प्लान बना रहे हैं तो उनको कौन सा लेवल पे बाइंग करना चाहिए और इसका टारगेट हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं फ्रेंड्स, इस वीडियो में इसके बारे में हम बात करेंगे। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर आप इस चैनल पर नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। और ये भी स्टॉक में हम जो भी बात करेंगे फ्रेंड्स, ये कोई बाइंग रिकमेंडेशन या सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं है। आपको जो भी करना है स्टॉक में अपना एडवाइस, आपका फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह लेके आप फ्रेंड्स स्टॉक में बाइंग या सेलिंग कर सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। फ्रेंड्स, ये जो कंपनी है, ये कंपनी का अगर मार्केट कैप के बारे में बात करेंगे, अभी उन्नीस सौ छिहत्तर करोड़ का मार्केट कैप है, जो कि एक स्मॉल कैप स्टॉक है। और इसी हिसाब से अगर हम देखेंगे तो इसका ऑल टाइम हाई है यहाँ पे 2364 है। अभी स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है 1783 पे। इसका बुक वैल्यू के बारे में अगर बात करेंगे, यहाँ पे 10,000 का बुक वैल्यू है। स्टॉक में अगर हम डेट टू इक्विटी रेशियो के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे 0.07% का यहाँ पे डेट टू इक्विटी रेशियो है। ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है। अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो ये कंपनी में प्रॉफिट अगर 33 करोड़ का प्रॉफिट है, लास्ट क्वार्टर में यहाँ पे 35 करोड़ का प्रॉफिट था, लेकिन यहाँ पे सितंबर क्वार्टर में अगर हम देखेंगे यहाँ पे 79 करोड़ का प्रॉफिट था। प्रॉफिट में बिल्कुल डिक्लाइन नजर आ रहा है। लेकिन इसी हिसाब से अगर चार क्वार्टर का भी बारे में बात करेंगे, यहाँ पे 169 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। अगर हम यहाँ पे सेल्स के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे सेल्स यहाँ पे 255 करोड़ का यहाँ पे सेल्स देखने को मिला है लास्ट चार क्वार्टर में। इसी हिसाब से अगर हम यहाँ पे बैलेंस शीट में जाके चेक करेंगे तो यहाँ पे रिजर्व तो बढ़िया से ग्रोइंग होते जा रहा है, रिजर्व में कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे 1145 करोड़ का रिजर्व था 2010 को, अभी अगर देखेंगे इस हिसाब से 11 टाइम्स हो चुका है, जो कि 11,004 करोड़, 104 करोड़ का यहाँ पे रिजर्व है। उस हिसाब से अगर बोरोइंग देखेंगे यहाँ पे 778 करोड़ का बोरोइंग है। ये एक होल्डिंग कंपनी है फ्रेंड्स। अगर इसी हिसाब से में हम देखेंगे यहाँ पे आज के दिन में अगर हम डिलीवरी की बात करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे आज के दिन में स्टॉक यहाँ पे 1774 में स्टॉक क्लोजिंग हुआ है। आज के दिन में 15 पॉइंट का गिरावट है, जो कि 0.86% का गिरावट था। इस हिसाब से अगर हम देखेंगे यहाँ पे ट्रेडिंग ओनली हुआ है 3100 क्वांटिटी ट्रेडिंग हुआ है। यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया है 2100 क्वांटिटी का डिलीवरी उठाया गया है, जो कि 68% फ्रेंड्स, ठीक है। इसी हिसाब से अगर हम बात करेंगे ये स्टॉक में फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए ये स्टॉक में अभी काफ़ी एक करेक्शन चल रहा है। स्टॉक जो लेवल पे था, जो मोमेंटम में था, मोमेंटम में फिर से उसी लेवल पे आ चुका है। और यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे एक मेजर सपोर्ट है, ठीक है। स्टॉक अभी जो चल रहा है अभी एक मेजर सपोर्ट के पास में स्टॉक चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे एक मेजर सपोर्ट है, मेजर सपोर्ट के पास में स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है। अगर यहाँ से स्टॉक टूटता है, अगर यहाँ से ये लेवल को ब्रेक करता है, स्टॉक यहाँ पे जरूर आ सकता है फ्रेंड्स। आपको ये जरूर अपना नज़र में रखना पड़ेगा, क्योंकि जिस हिसाब से वॉल्यूम यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे स्टॉक गिरने का गुंजाइश इतना ज़्यादा नहीं दिख रहा है। फिर भी अगर यहाँ से स्टॉक अगर यहाँ पे गिरता है, स्टॉक बिल्कुल यहाँ तक आ सकता है। ये लेवल को आपको जरूर अपना नज़र में रखना है। अगर किसी को इसी में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, जो सोच रहे हैं, जो इन्वेस्टमेंट करने का प्लान बना रहे हैं फ्रेंड्स, तो मुझे लगता है ये लेवल आपको ज़रूर अपना ध्यान में रखना पड़ेगा। किसी भी दिन में अगर निफ्टी में करेक्शन होता है, वो स्टॉक यहाँ तक जरूर आ सकता है, ठीक है। आपको उस हिसाब से ये लेवल को जरूर अपने ध्यान में रखना है। इस लेवल पे आपको बाइंग करना है। और आपको टारगेट क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं फ्रेंड्स, तो मुझे लगता है जो पहला टारगेट है आपका, ये वाला रेजिस्टेंस जो है, तो ये रेजिस्टेंस पहले टारगेट आपका अचीव करेगा। तो इस हिसाब से अगर पहले का टारगेट के बारे में बात करेंगे तो यहाँ से अगर आप लेके चलते हैं ये स्टॉक को, तो यहाँ पे ये टारगेट के लिए आप चलते हैं, यहाँ पे 28% का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। और कंपनी कोई प्रॉब्लम नहीं है, बढ़िया सा स्टॉक है तो, लेकिन स्मॉल कैप है, थोड़ा सा रिस्क भी रहेगा, ये चीज़ को भी हम इग्नोर नहीं कर सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। अगर आप रिस्क लेने का नहीं है तो फिर आप दूसरा स्टॉक भी देख सकते हैं। अगर आपका पोर्टफोलियो में है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा इस स्टॉक को अभी लॉस बुक मत कीजिए। फंडामेंटली अभी तक भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक ही क्वार्टर का रिजल्ट को देख के हम कभी भी जज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। कोई भी क्वार्टर में अगर रिजल्ट थोड़ा सा थोड़ा सा अगर वहाँ पे डिक्लाइन दिखता है तो इमीडिएटली हम जज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो ये स्टॉक को अपना पोर्टफोलियो में अगर रखेंगे तो मुझे लगता है ये टारगेट हमारा अचीव हो सकता है, जो कि इक्कीस सौ इकहत्तर है। पहले से बहुत दो बार यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया हुआ है, यहाँ पे एक बार रेजिस्टेंस फेस किया है, उसके बाद में इसका जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस था यहाँ पे 2245 तक का नेक्स्ट टारगेट है, ठीक है। तो इसी हिसाब से मुझे तो लगता है ये स्टॉक को आपका पोर्टफोलियो में रखना चाहिए। अगर आप देखेंगे तो इसी हिसाब से स्टॉक में पहले से भी कितना परसेंटेज का गिरावट हुआ है फ्रेंड्स। अगर इसी हिसाब से देखेंगे तो फिर यहाँ पे देखिए स्टॉक 2018 में जो करेक्शन हुआ था, जो स्मॉल कैप स्टॉक में काफ़ी सारा स्टॉक में है, उसके बाद में कोविड तक ये स्टॉक में कितना परसेंटेज का गिरावट हुआ था, जो कि इकहत्तर परसेंटेज का यहाँ पे डिक्लाइन जरूर नजर आया था, ठीक है। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि स्मॉल कैप स्टॉक में रिस्क भी रहता है, रिस्क को भी हमें इग्नोर नहीं करना चाहिए। जो रिस्क लेना नहीं चाहता है तो ये स्टॉक से दूर रहना बहुत बढ़िया है, क्योंकि Stock Market में कोई स्टॉक का कमी नहीं है। आप अपना रिस्क के हिसाब से उस स्टॉक को लीजिए। अगर आपके पास में पेशेंस है तो फिर आप स्मॉल कैप में इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं। स्मॉल कैप में अगर हम बात करते हैं जहाँ पे स्टॉक भागता भी जिस हिसाब से, गिरता भी उस हिसाब से, इस चीज़ को भी हमें बिल्कुल मानना पड़ेगा। अगर हम देखेंगे यहाँ पे मार्च मार्च के बाद में, कोरोना के बाद में स्टॉक यहाँ से कितना परसेंटेज भागा है, देखिए यहाँ से 200 परसेंटेज स्टॉक यहाँ पे हाई लगाया है, ठीक है। तो इस हिसाब से मुझे ऐसा लगता है ये स्टॉक को थोड़ा सा आपका राडर में रख सकते हैं, ठीक है। तो आप इस हिसाब से आपको ये लेवल को जरूर अपना नज़र में रखना चाहिए। मेरे हिसाब से ये लेवल में आप अगर एंट्री लेने का सोच रहे हैं तो इस लेवल पे आप एंट्री ले सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा फ्रेंड्स, ये वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर लीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए फ्रेंड्स, ठीक है। अगर आप मेरे साथ में पर्सनली जुड़ना चाहते हैं, अभी Stock Market में बहुत सारा स्टॉक में बहुत बढ़िया बढ़िया ऑफर चल रहा है, ठीक है। ऑफर मतलब बहुत बढ़िया डिस्काउंट प्राइस पे मिल रहा है। तो अगर आप स्टॉक को बढ़िया सा स्टॉक को सिलेक्शन करके रखते हैं, हो सकता है आपका आने वाले टाइम पे सिक्स मंथ्स में, एक साल में आपका पोर्टफोलियो में बहुत बढ़िया सा गेन देखने को मिल सकता है। पचास से साठ परसेंटेज का गेन भी मिल सकता है, हंड्रेड परसेंटेज तक का भी गेन मिल सकता है, जो कि आप अगर स्टॉक बढ़िया सा स्टॉक को सिलेक्शन करते हैं। लेकिन मैं ऐसा कोई प्रोमिस नहीं कर रहा हूँ, ऐसा कोई दावा नहीं कर रहा हूँ भी ये स्टॉक ले लो। जो भी स्टॉक आप बाय करेंगे आपका फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ लीजिए, उसी बेसिस पे आप स्टॉक में बाय एंड सेल का सोच सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। लेकिन फिर भी आपको कोई तकलीफ है आप मेरे साथ जरूर जुड़ सकते हैं। यहाँ पे मेरा नंबर यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है फ्रेंड्स, ठीक है। और इसी हिसाब से अगर आप जाएंगे ना तो यहाँ पे काफ़ी सारा वीडियो भी मेरे चैनल पे है, आप वहाँ से भी देख के जरूर सीख सकते हैं। काफ़ी सारा फंडामेंटल एनालिसिस भी किया हुआ है, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में भी इंपॉर्टेंट लिंक दिया हुआ है, जो कि आपको कैसे अच्छा सा स्टॉक सिलेक्शन करना चाहिए और जीटीटी ऑर्डर कैसे लगाना चाहिए। बहुत सारा स्टॉक है, मतलब बहुत सारा वीडियो का लिंक है, आप अगर वहाँ से भी जाके देख सकते हैं, या तो फिर वहाँ पे प्ले बटन में, सॉरी प्ले लिस्ट में भी जाके देख सकते हैं। वहाँ पे अलग अलग फोल्डर बनाया हुआ है, swingtrade का अलग फोल्डर है, long term investment का अलग फोल्डर है, तो वहाँ पे multibagger स्टॉक का भी अलग फोल्डर है। तो यहाँ पे काफ़ी सारा ट्यूटोरियल वीडियो भी, चार्ट चार्ट को कैसे हम आ, मतलब सेटिंग करते हैं वो सारा चीज़ भी वहाँ पे समझाया हुआ है। आपको ज़रूर विजिट करना चाहिए प्ले लिस्ट भी, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर लीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.